पोजीशन एंड वेलोसिटी का जो रिलेशन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस पर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं और ये है भी बहुत इंटरेस्टिंग। इसका ग्राफ भी हम देखने वाले हैं। तो देखो इसमें होता क्या है, SHM में मान लो हमारे पास कोई पोजीशन दी हुई है x is equal to A sine omega t plus phi भी लिख लो अगर मन है तो, वैसे उससे फ़र्क नहीं पड़ता। अब मैं इसको करूँगा डिफ्रेंशिएट और मुझे वेलोसिटी की इक्वेशन मिल जाएगी। यहाँ से वेलोसिटी की इक्वेशन क्या जाती है, ए ओमेगा, ये बन जाता है साइन का हमारे पास cos of omega t plus phi. ठीक है, अब यहाँ पर मुझे साइन दिख रहा है, मुझे कॉस दिख रहा है, मुझे टाइम को अगर यहाँ से एलिमिनेट कर देना है, बेसिकली यहाँ पर मेरे पास पोजीशन की टाइम का फंक्शन है, वेलोसिटी टाइम का फंक्शन है। मैं चाहता हूँ कि velocity as a function of x अलग अलग पोजीशन पे, SHM में मेरे पास अलग अलग पोजीशन हो सकती है, किस पोजीशन पे क्या वेलोसिटी अगर मुझे पता करना है तो मुझे यहाँ से टाइम को उड़ाना पड़ेगा। और उसका बहुत ही अच्छा सा तरीका होता है कि भाई आप कर दो sine square plus cos square theta, उसकी वैल्यू हमेशा वन के बराबर होती है, अंदर कोई भी चीज़ हो यहाँ पे, अगर दोनों में ये सेम चीज़ है sine square plus cos square की वैल्यू हमेशा वन के बराबर होगी। अच्छा, यहाँ से साइन स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाती है, वो आ जाती है एक्स अपॉन ए। यहाँ पे मैं लिख दूंगा एक्स डिवाइडेड बाय ए और इसका होना चाहिए देखो हमारे पास स्क्वायर प्लस कॉस की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो वो जाएगा v अपॉन ए ओमेगा, उसको इस तरीके से हम लिखेंगे वेलोसिटी अपॉन ए ओमेगा, इसका भी square, this will always be equal to one. इस इक्वेशन में से टाइम उड़ चुका है, इसमें टाइम का कोई कंपोनेंट नहीं है। अलग अलग एक्स की मैं वैल्यू रख सकता हूँ, उसके करस्पॉन्डिंग मैं अलग अलग वैल्यू निकाल सकता हूँ, क्योंकि किसी भी SHM के लिए ए और ओमेगा की वैल्यू तो कांस्टेंट होती है। अच्छा, इसको देखने का मैं और एक तरीका आपको दिखाना चाहता हूँ, इसको कैसे समझा जाए। इसको मैं लिख सकता हूँ x square divided by x की मैक्सिमम वैल्यू का स्क्वायर, है ना। एक्स की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, ए के बराबर, एम्पलीट्यूड के बराबर, प्लस यहाँ पर हम करेंगे v square divided by A omega क्या होता है, वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू। तो ये हो जाता है हमारे पास देखो ए ओमेगा, वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा, इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, तो वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू आ जाएगी ए ओमेगा। इसका कर दो आप स्क्वायर, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा आपकी बार इसको वी मैक्स का square will be equal to one. अब ऐसी जब भी इक्वेशन होती है तो ये एक एलिप्स के फॉर्म में आती है। तो यहाँ पर मान लो मेरे पास x है इस एक्सिस पे, यहाँ पर है वेलोसिटी v। तो देखो जब भी हमारे पास x की वैल्यू x मैक्स के बराबर हो जाएगी तो ये वाली कट के वन हो जाएगी, यहाँ पे भी वन है, यानी कि वेलोसिटी की वैल्यू उस पॉइंट पे ज़ीरो होगी। तो x की जब मैक्सिमम वैल्यू होगी वेलोसिटी ज़ीरो होगी। मिनिमम में भी यहाँ पर जब आएगा तो इस तरीके से बेसिकली इसका जो ग्राफ बनता है वो एक इस तरीके से एलिप्स बन जाता है, ऐसा कुछ। ये परफेक्ट एलिप्स तो बना नहीं, पर अब ये परफेक्ट एलिप्स बन गया है। टेक्नोलॉजी की हम पे थोड़ी सी कृपा हो गई है। ये मेरे पास x की मैक्सिमम वैल्यू है, ये वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यूज़ हैं, है ना। इस तरीके से हमारे पास एक ग्राफ आ जाता है। ये एलिप्स की इक्वेशन है।
और आप देखोगे अभी थोड़ी देर बाद जब हम क्या करेंगे, वेलोसिटी को डिफ्रेंशिएट करके एक्सेलरेशन बनाएंगे, वहाँ पे भी कॉस होता है और फिर यहाँ पे फिर से साइन आ जाएगा, उन दोनों के भी बीच में एग्जैक्टली सेम रिलेशन आएगा, एग्जैक्टली सेम इक्वेशन वहाँ भी आने वाली है। लेकिन अभी के लिए हम कॉन्सेंट्रेट करते हैं भाई वेलोसिटी और पोजीशन पे। ठीक, अब देखो यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, इसी इक्वेशन को फिर से थोड़ा सा ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करते हैं। यहाँ से हमारे पास आ जाता है x square into omega square plus v square is equal to a square omega square. ठीक, अब यहाँ से वैल्यू क्या आ जाती है, देखो वेलोसिटी की वैल्यू अगर मुझे पता करनी है, वी स्क्वायर की वैल्यू आ जाती है a square omega square minus x square omega square, और वेलोसिटी का यहाँ से मेरे पास फॉर्मूला आ जाता है omega under root of a square minus x square. अच्छा, यहाँ पर हमने वेलोसिटी के लिए इसको जो भी था इसको अंडर रूट किया है, तो यहाँ पे मेरे पास प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है, ये भी इंपॉर्टेंट चीज़। और ये आ गया, आई थिंक पूरे SHM का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फार्मूला यही है। अगर मेरे पास SHM हो रहा है इस तरीके से और यहाँ से मैं आ, बोलता हूँ ये मेरे पास ए था, ये माइनस ए था, किसी भी पॉइंट पर अगर मुझे वेलोसिटी पता करनी है कि भाई इस पॉइंट पर वेलोसिटी कितनी होगी, यहाँ पे आप एक्स की वैल्यू रख दो आपको वेलोसिटी मिल जाएगी। प्लस माइनस का मतलब अगर पार्टिकल इधर जा रहा है तो वो पॉजिटिव हो गया, इधर जा रहा है तो नेगेटिव हो गया, लेकिन इस पॉइंट पे स्पीड की वैल्यू दोनों पे ऐसे देखो सेम ही आ जाती है। ये हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। और यहाँ से एक और चीज़ पता चलती है, अगर मुझे वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू कितनी आ जाती है, यहाँ पर देखो अगर इसकी मैक्सिमम वैल्यू होनी है तो ये अंडर रूट में जो हमारे पास x है, x की वैल्यू आप कर दो ज़ीरो, तो यहाँ से मेरे पास वैल्यू आ जाती है इसकी ए ओमेगा के बराबर। और ये कब होती है, ये तब होती है जब x की वैल्यू ज़ीरो है, यानी कि मीन पोजिशन, राइट। तो हमें यहाँ से पता चलता है कि भाई मैक्सिमम वेलोसिटी मीन पोजीशन पे होती है। अब इस पे बेस्ड बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं, सबको सॉल्व करना शुरू करते हैं। The plot of velocity versus displacement of a particle executing simple harmonic motion is shown in the figure. The time period of oscillation of the particle is. Hmm, graph वाला क्वेश्चन है, मुश्किल होगा। एक्चुअली ये बहुत ही सिंपल है। ध्यान से देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, क्या इन्फॉर्मेशन हम यहाँ से निकाल सकते हैं। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ए। कैसे आया, देखो यहाँ पर x की मैक्सिमम वैल्यू जा रही है, मुझे बेसिकली दोनों की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज बता रखी है यहाँ पे, और तो कोई इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी हुई नहीं है। तो यहाँ से मुझे पता चल जाता है भाई x की जो मैक्सिमम वैल्यू है, x मैक्स, जिसको हम क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड भी बोलते हैं, उसकी वैल्यू कितनी आ रही है, वो आ रही है मेरे पास टेन सेंटीमीटर। वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू, उसकी वैल्यू कितनी होती है, वो होती है ए ओमेगा, वो कितना दिया है हमें, फोर्टी सेंटीमीटर पर सेकेंड।
क्या यहाँ से हम ओमेगा की वैल्यू निकाल सकते हैं? ओमेगा की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी, देखो इन दोनों को आप डिवाइड कर दो, वो आ जाएगा मेरे पास अ, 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 फोर पर सेकेंड। ठीक है, ओमेगा की वैल्यू फोर पर सेकेंड, अभी ऑब्वियसली फोर रेडियन पर सेकेंड होगी, लेकिन अगर ये आ गया तो टाइम पीरियड की वैल्यू आ जाती है two pi by omega, value रख दो two pi divided by four, इसकी वैल्यू आ जाती है pi by two second. Option A is the correct answer. देखो कितना सिंपल सवाल था। अगर हमें पता है कि हमारे पास x की मैक्सिमम वेलोसिटी वैल्यू जो होती है, x की मैक्सिमम वैल्यू एम्पलीट्यूड होती है, वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू ए ओमेगा होती है, तो इससे हमें आंसर मिल जाएगा। A particle executing simple harmonic motion of amplitude 5 centimeter has maximum speed of 31.4 centimeter per second. Its oscillation per second. अब ये देखो oscillation per second क्या होता है, ये हमसे जो पूछी गई है वो पूछी गई है फ्रीक्वेंसी, पर सेकंड कितने ऑसिलेशन हो रहे हैं, और इसकी जो वैल्यू होती है वो वन अपॉन टाइम पीरियड होती है। ये चीज़ हमें पता करनी है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है डी। सॉल्व करते हैं कैसे आया। देखो हमें एम्पलीट्यूड की वैल्यू दे रखी है फाइव सेंटीमीटर और हमारे पास वेलोसिटी की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो कितनी होती है, ए ओमेगा, उसकी वैल्यू दी है thirty one point four centimetre per second. तो जाना पहचाना नंबर दिख रहा है ये? क्या ये ऐसा नहीं दिख रहा कि इसको मैं लिख दूँ ten pi centimetre per second, क्योंकि पाई की वैल्यू कितनी होती है थ्री पॉइंट वन फोर। तो ये हमारे पास वैल्यू आ गई, यहाँ से मैं ओमेगा निकाल सकता हूँ। देखो दोनों को डिवाइड कर दोगे तो ओमेगा की वैल्यू हो जाती है मेरे पास टू पाई, और ओमेगा की वैल्यू टू पाई आ गई तो मेरे पास टाइम पीरियड की वैल्यू कितनी आ जाती है two pi by omega which is equal to one second. तो यहाँ से हमारे पास फ्रीक्वेंसी की वैल्यू भी आ जाती है one and D becomes our correct answer. बहुत ही अच्छा सिंपल सा सवाल था। A particle starts simple harmonic motion from the mean position. Its amplitude is A and time period is t. What is its displacement when its speed is half of its maximum speed? अब ये बहुत ही अच्छा सवाल है, यहाँ पे थोड़ा आपको सोचना पड़ेगा। देखो हमें क्या क्या दिया हुआ है, उसका एम्पलीट्यूड की वैल्यू दी हुई है, उसके टाइम पीरियड की वैल्यू दी हुई है। टाइम पीरियड दिया है तो वहाँ से मैं ओमेगा की वैल्यू पता कर सकता हूँ। और हमसे पूछा है कि डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू कितनी होगी जब हमारे पास स्पीड मैक्सिमम स्पीड की हाफ है। तो यहाँ पे हमारे पास जो वेलोसिटी का रिलेशन होता है क्या होता है, velocity is equal to omega under root of A square minus x square. इसकी वैल्यू हमें अब यहाँ से कुछ ना कुछ चीज़ें पता करनी है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इसका करेक्ट आंसर है बी। बहुत ही सिंपल है एक्चुअली क्वेश्चन। देखो वेलोसिटी की वैल्यू क्या बोला है, ये होगी वी मैक्स की हाफ। वेलोसिटी की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, ए ओमेगा, उसकी हाफ होनी चाहिए। यहाँ से देखो हमारे पास ओमेगा से ओमेगा कट जाता है और अब मैं इसका स्क्वायर कर दूँ दोनों तरफ तो मेरे पास आ जाता है भाई A square minus X square की जो वैल्यू हो जाएगी वो आ जाती है A square divided by four. और यहाँ से हमारे पास पता चलता है कि भाई एक्स की जो वैल्यू आने वाली है X square will be equal to three A square divided by four, यानी कि एक्स की वैल्यू हो जाएगी root three A by two, which is option B. इसमें हमें एम्पलीट्यूड टाइम पीरियड की तो पहली बात बिल्कुल ही ज़रूरत हमें नहीं पड़ी। ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, एक छोटा सा पार्ट है प्यारे से कलरफुल से क्रैश कोर्स का, जहाँ पे हमने इलेवंथ और ट्वेल्थ सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स नए सिलेबस के हिसाब से कम कवर कर लिए हैं। Link is in the description. Structured तरीके से आपको सारे वीडियोस, एडिशनल एक्सरसाइज ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, हर तरीके के पी वाई क्यू जितने भी तरीके के पूछे गए हैं सब इस कोर्स में कवर्ड हैं। साथ में आपको कलरफुल नोट्स मिल जाते हैं जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। प्रिंटेड नोट्स नहीं, वो पी डी एफ्स हैं, उनको भी डाउनलोड कर सकते हो आप कोर्स से। जल्दी आ जाओ, लिंक में मिलते हैं जल्दी से फुल स्ट्रक्चर्ड कोर्स में।